Hey guys, welcome back to my channel, I am Sanvi और आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी की एक PowerPoint presentation को GPNG फाइल या पर किसी भी PDF, Word, Excel में कैसे सीफ कर सकते हैं बहुत एजी लिए हो जाता है और इसमें आपको टाइम भी बेस्ट नहीं करना होता है तो अकसर हम screinshots लेता हैं PPT की दर से कि हम screinshots लेता हैं आपको पता ही होगल अपटप में screinshots कसे लेता है तो अकसर हम screinshots लेता हैं उसमें हमें बार-बार edit करो फिर आप ini screenshot लो तो उससे अच्छा मैं आपको एक feature बतारूं जो खुदी PowerPoint में है तो हम स्टाट करें तो गाइज मैं आपको बतारते हूं कि जो भी हमारी टेकनिकल चीज होती है हमेशा हमें लापटॉप से करना चाहिए ताकि बहुत इसली वह हो जाए तो गाइज इसमें मैं लापटॉप के पास अपने आ गई हूं और इसमें मैं अपनी प्रेजंटेशन खोल दूं जिसमें मैं सेकन और एडिट कर गोंडेच कीव मैं बता भी बद्न जान आ इन कमरें कीने तो दीए प्लें प्रेज्मकीं अबहरो बौहता जेयंस वेला ट्रेटीज यह मतने समें इसमें के शेठीट जुसें हो घ्श्या पहरेते हैं जाम थरे में नारतीअर गरा मनी कि जो बॉर्डर्स यह मैंने ही बनाय है अपने आप और मैंने इसके वीडियो भी बनाई है कि कैसे बनाना है बॉर्डल्स तो गदो आपको कि अहांत को दिस्क्रिप्शन मेर दाल देती हूं मैंने आपको दिखाया था अब हम नेक्स स्लाइड पर बढ़ते हैं स्लाइड एंड गाइस यह मैंने ऐसी एक पीपीटी बना रखी है ऐसी फॉर फन यह मनी के बाहर मैं सब कुछ अब इसको मैं को पीपीटी में कनबूट कोना है यहां पर दिखेंगे आपको यह उसमें से एक टाब आपको दिखेगा फाइल उसको चूज करेंगे और आपके पास कुछ ऐसा सा आएगा तो हम जाएंगे से वाइस में आपके पास यहां पर है आपके पास आपके पास यह उप्शन है फिर हम क्लिक करेंगे ब्राउस पे और हमार पस यह आ जाएगा तो आपको जहां पर भी सेव करनी है अपनी पीपीटी आप एक पार और अपना नाम वां अपना अपना कर लीजिए उसके बाद सेव के बटन के दबाने से पहले आप यहां पर दीख सकते हैं यह आएगा और सिफ टयीप हैल तो इसमें आपके पास यहां पर आएगा पावर पोcussions प्रेजनिंटेशन हैं मौंटीन सा उल्टा मौंटीन आए उस पे क्लिक करते हैं और यह आपके पास इतने सारे options आजाएंगे अब किसमें करना है तो आप वीडियो में भी कर सकते हो अनिमेटे जी आएफ में भी कर सकते हो तो मैं आपको अभी JPNG के form में करवाती हूं और उसके बाद हम करेंगे click save पे यहां पे अपके पास कुछ आएगा which slides do you want to export आप all slides कर सकते हैं आप just this one just this one में आपको choose करने का मौकर नहीं मिलेगा जो आपकी first slide है वही convert होगी तो मैं all slides कर रही हूं और यह convert हो रहा है और हम इसको लख जेते हैं इसके बाद so guys आपने जहां PPT करी है वहाँ पर आप जाहिए जैसे कि मैंने desktop पी की थी PPT से तो यहां पर आपके पास एक fold बनाऊगा अपने PPT के नाम से मेरा PPT का नाम था border so border की नाम से और आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर slide 1 as a JPNG आ गया so guys आपने देखा यह कितनी जादा ही असानी से हो गया so आप ऐसी कर सकते हैं PPT को किसी भी form में so अगर आपको यह वीडियो अचे लगी तो इसको लाइक करना श्रेयर करना और सुस्क्राइब करना मत बूलना बाई झाली